हारी कृष्णा नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों ग्लोसी पोटिको सर्वसंपू चैनल में आप सभी काफिर से हारतिक स्वागत है इस वीडियो में हम देखेंगे हमारे प्यारे लाडलो का श्रिंगा जो नवरात्री पे किया है बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होती है कि इतने सारे वीग रहे हैं नवरात्री भी है माता रानी को भी रेडी करना है तो लडू गोपाल राधा रानी कैसे रेडी होंगी मंदिर कैसे सेट अप होगा बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा इसका मैंने पहले भी एक सॉलीशन बताया है कि सभी बच्चों को एक साथ उनकी पोशाग धारन करा करके विराजमान कर लें और फिर फटाफट फटाफट जोईलेरीज उनको पहनाते जाएं आज स्बसीध उनकी सीवा में दिखा रही हिए यहाँ पर वीदियो में आप सकते हैं कि ओ शाक सबने धारन कर ली है एक करके सबड़ी स्ब試ות में पहना रहािए हूं इनको नेकलेस पिनारी हूँ सपराफ़ एक लोना लाय था दो विम टीनक लित негоit रखा मैं बहुत ही चु स्टेप डिसकस करेंगे इस वीडियो में अब डबल लेयर की माला पहना रहे हैं तो इनकी लेंग थाइट अच्छे से देख लें ताकि यह अच्छे से वीजिबल हो जाएं इनका जो नेक है प्रॉपर कवर हो जाएं तो इसमें आप दूसरी माला पहनाने की जरुरत नहीं है लेकिन तूलसी माला मैं पहनाऊँगी, तो अभी आप देख सकते हैं, हम कंगन पहना रहे हैं, पिंक कलर का, और इसके बाद, छोटा छोटा शुटा शुरिंगार जो बचा है, मुकुंद का वही करेंगे, जादा कुछ भी हैवी नहीं करने वाले हैं, ये माता रानी का दिन ह बाकि हमारे लाड़ ले रेडी हो ही जाते हैं तिलक लगा दिया है तिलक लगाने के बाद इनका फेस देख सकते हैं बहुत ही क्यूट हो गया इन reminder ने प्यूट है भू़त ही अच्छी है अब त तुलसी माला का मैं डिसाइड नहीं कर पारी हूँ कि इसे कैसे सेट किया जाए ताकि ये बाकी लुक को छुपाए नहीं तो इस तरीके से मैंने थोड़ा सा टिल्ट कर दिया है इससे इनका लुक और एन्हेंस हो जाएगा और इनकी फेवरेट तुलसी माला इनके पास रहेंगी ये देखे एरिंग्स पहनाई है मैंने पॉल वा कृष्णवी को हम रेडी कर रहे हैं इनको भी पोशाक पहले से धारन करा दी है ताकि हमें जादा समय ना लगे इन्हें रेडी करने में तो फटा फट से इन्हें प्यारी सी माला पहना देंगे इनका तिलक लगा देंगे इनके योरिंग्स पहना देंगे कंगन पहना तो आईए एक-एक स्टेप देखते हैं और सबसे जरूरी यह चीज है कि यह दोनों को आप जो भी त्योहार हो हमेशा एक साथ विराज मान करें दूर दूर नहीं करें कि एक को इस कोने में कर दिया है एक को इस कोने में मंदिर में यदि जगा नहीं है सपोज माता रानी का तियोहार है तो मंदिर में जगा नहीं है तो आप इन्हें थोड़े दूर पर एक टेबल पे या स्टूल पे विराजमान कर दें बर इन्हें हमारे लाटले और लाली को एक साथ ही विराजमान कराएं आज के श्रिंगार में स्पेशल यह है कि इनके जो न्यू-न्यू केश आए हैं कानू के करली हेर्स आए हैं कृष्णवी की प्यारी सी छोटी सी चोटी आई है जो की डेकॉरेटेड है उसे मैं एक पेपर पिन आता है उसके थ्रू यहां पर फिक्स करूंगी कृष्णवी के तो आपको show हो जाएगा वो कैसे fix करेंगे हम और कानू के curly hairs भी हम लगा देंगे तो कानू का look भी जरा सा different आएगा और कृष्णवी का look भी बहुत cute आएगा साथ ही साथ हमें जो केश लगाना है उसके उपर यदि वो set नहीं भी होता है आप देख सकते हैं वीडियो में यह अच्छे से उतना set नहीं हो पा रहा है तो धीरे धीरे यह set होने लगेगा और हम पगडी लगा दे रहे हैं यह red color की तो आप देखें ऐसे लग रहा है कि यह set हो गया है केश चोटी को भी मैंने बताया red color की चोटी है मैंने सिर्फ अभी एक ही ली थी ट्राइ करने के लिए कि कैसी लगती है हमारी कृष्णवी क्रिश्णवी को कोई टियारा नहीं पहनाया है उनके हलक से कुछ हैर्स नहीं लगाए है सिर्फ चोटी लगाएंगे और उपर इनकी एक चोटी सी cap है इनकी ड्रेस से मैच हो रही है यह हमारे मुकुंद कानू क्रिश्णवी रेडी हो गए है इनकी बंसी हम बाद में दे देंगे आशा करती हूं कि आपको इनका श्रिंगार बहुत प्यारा लगा होगा प्यारा लगे तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि नहीं किया हो तो मिलते हैं नेक्स्ट प्यारे से वीडियो में हरे क्रिश्ण राधे राधे